औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और हमारे लेक्चर्स को एंजॉय कर रहे होंगे। तो this is the second last lecture of your chapter number 3 coordination. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है feedback control mechanism of hormonal secretion. Hormonal secretion का कैसे कंट्रोल होता है फीडबैक मैकेनिज़्म से। एक्चुअली मैं आपको बताता चलूँ कि जो फीडबैक मैकेनिज़्म होता है वो एक चेक एंड बैलेंस सिस्टम होता है। वो इसलिए होता है कि मतलब कि कोई चीज़ नॉर्मल से बढ़ गई है, नॉर्मल रेंज से, तो उसको स्टिमुलेट लेकर नॉर्मल तक पहुंचाया जाए या किसी चीज़ को और बढ़ाया जाए जो कि फ़ायदेमंद है। जैसे hormone secretion is regulated through feedback control so that they are secreted whenever required. Hormone secretion क्या होती है कि ये फीडबैक कंट्रोल होती है, फीडबैक मैकेनिज्म के कंट्रोल में होती है ताकि तब हार्मोन सीक्रेट हो जब उसकी रिक्वायरमेंट हो, जब वो नीडेड हो। जैसे आपको पता है कि जब ब्लड में ग्लूकोज लेवल बढ़ जाती है तो फिर कौन सा हार्मोन आता है उसको कम करने के लिए, नॉर्मल करने के लिए? इंसुलिन। तो जब ग्लूकोज के लेवल बढ़ेगी तभी वो इंसुलिन आएगा, अगर नहीं ब्लड, ब्लड की ग्लूकोज नॉर्मल है तो फिर इंसुलिन नहीं आएगा। या जब ग्लूकोज कम हो जाएगा, सब, स-, नॉर्मल से भी कम हो जाएगा तो फिर ग्लूकोगॉन आएगा, वो उसको नॉर्मल रेंज तक, रेंज तक लेके जाएगा। There are two types of feedback mechanism system. Feedback में सिस्टम के मैकेनिज्म के दो टाइप्स होते हैं जो कि हमारी बॉडी में वर्क भी करते हैं। एक होता है नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म और दूसरा होता है पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म। तो सबसे पहले है नेगेटिव फीडबैक कंट्रोल या मैकेनिज्म। ये क्या होता है? It refers to opposite effect in relation to stimulus. इसका मतलब यह है कि कोई भी चीज़ नॉर्मल से बढ़ जाएगी तो उसको अपनी नॉर्मल रेंज में लाने के लिए इसको इस यहाँ पर कहला है कि opposite effect relation to stimulus. तो ये मतलब किसी भी चीज़ जो, अ, नॉर्मल से बढ़ गई फिर उसको नॉर्मल तक लाने में नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म, अ, का यूज़ होता है। जैसे फॉर एग्जांपल कि ब्लड के ग्लू ब्लड में ग्लूकोज लेवल बढ़ जाए, बढ़ गई, इफेक्ट है ये। The pancreas would secrete insulin response में, तो फिर क्या करेगा पेनक्रियाज सीक्रेट करेगा इंसुलिन, और वो insulin, uh, which will bring down the blood glucose to set point. तो ये क्या करेगा, जो ब्लड की ग्लूकोज होगी उसको नॉर्मल रेंज तक लाएगा, जो उसकी नॉर्मल रेंज है ग्लूकोज की उस तक लाएगा। तो ये क्या हुआ, नेगेटिव फीडबैक। नेगेटिव फीडबैक क्या कर रहा है, अपोजिट इफेक्ट कर रहा है। और आपको एग्जांपल याद रखना है इसका ब्लड ग्लूकोज का।
दूसरा है positive feedback control. It refers to enhancement of the effect in relation to stimulus. मतलब कि कोई इफेक्ट इस पर पड़े और ये इसकी इन्हांसमेंट होती जाए, बढ़ता जाए बढ़ता जाए स्टिमुलस से। फॉर एग्जांपल, जब भी कोई एक बच्चा होता है, इन्फेंट होता है, वो अपनी मदर की ब्रेस्ट से जब सक करता है तो या फीडिंग करता है, she secretes hormone to secrete milk. फिर क्या होता है, उसमें हार्मोन सीक्रेट होते हैं जो कि सीक्रेट मिल्क, मिल्क को सीक्रेट करते हैं। जैसे सकिंग बढ़ती जाएगी, जैसे सकिंग बढ़ती जाती है तो उस hormanal secretion जो है वो भी बढ़ती जाती है। मतलब कि कोई चीज़ है वो बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। इसका एग्जांपल एक और भी है, ऑक्सीटॉक्सिन। जब बेबी की बर्थ होती है तो ऑक्सीटॉक्सिन बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, लेवल बढ़ता जाता है। तो फिर क्या होता है कि उससे बेबी की बर्थ क्या होती है, वो जल्दी हो जाती है ऑक्सीटॉक्सिन का इस्तेमाल। ये भी एक एग्जांपल है पॉजिटिव फीडबैक कंट्रोल का। मतलब कि कोई चीज़ है वो बढ़ती जाए बढ़ती जाए, जैसे बेबी सक करता जा रहा है, सक करता जा रहा है, तो हार्मोनल जो सिक्रेशन है कंटिन्यूस सकिंग की वजह से वो, वो भी इंक्रीज़ हो रही, हो जा रही, हो, हो रही है। तो ये पॉजिटिव फीडबैक का कंट्रोल का एग्जांपल है और नेगेटिव फीडबैक कंट्रोल का। इसमें आपको बस ये याद रखना है कि नेगेटिव फीडबैक कंट्रोल जो होता है वो अपोजिट इफेक्ट होता है नॉर्मल में और नॉर्मल रेंज तक लाने का, और जो पॉजिटिव फीडबैक कंट्रोल होता है वो बढ़ता ही जाए। तो this is all about the today's lecture. अगर आपको लेक्चर पसंद आया है तो लेक्चर को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। मिलेंगे नए नए लेक्चर में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Wish you best of luck and I love you all.